ओ कुछ ऐसा कर कमाल के तेरा हो जाऊँ। ओ कुछ ऐसा कर कमाल के तेरा हो जाऊँ।
जो भी CONSERVATIVE FIELD होगी उसके अंदर एनर्जी को स्टोर करने की एबिलिटी होती है।
मैं किसी और का हूँ फिलहाल, मैं किसी और का हूँ फिलहाल के तेरा हो जाऊँ।
मतलब कौन सी चीज जन्म लेती है CONSERVATIVE FIELD से? POTENTIAL ENERGY। जिस भी चीज को हम POTENTIAL ENERGY कहते हैं वो केवल और केवल किस तरह की Forces में हो सकती है? CONSERVATIVE में। तो CONSERVATIVE को डिफाइन करने के दो तरीके बताए थे। एक तरीका ये था कि अगर आप एक क्लोज लूप में जाओगे, जहाँ से स्टार्ट करा था, अगर वहीं से आकर के आप खत्म करोगे घूम फिर करके, जहाँ से आप चले थे ए पॉइंट से वहीं पे घूम फिर करके आप आ गए, तो आपका work done क्या होगा? जीरो। अब सोचने की बात है कि work done जीरो क्यों होता होगा। अगर इसके रीजन को देखोगे तो एक अच्छा रीजन मिलेगा तुमको, और वो क्या कि मान लो जैसे ये ए है और ये वाला पॉइंट है बी, मतलब जहाँ पे आप वापस पहुँच गए, इनके बीच में कोई पॉइंट ले लो बी, तो आप बोल सकते हो कि total work done, work done जो टोटल है मतलब ए टू ए आने में, ए पॉइंट से आप डायरेक्टली ए पॉइंट तक आ गए, तो आपको जो टोटल work करना पड़ेगा वो टोटल work किस चीज के बराबर हो जाएगा? तो टोटल work बराबर होगा वो जो आपने दोनों स्टेप्स में work करा। पहले तो आप ए से बी आओगे, तो अगर आप ए से बी आए, मुझे टोटल रास्ते का निकालना है, तो मैं बोल सकता हूं कि जो work आपको लगेगा ए टू बी आने में और प्लस जो work आपको करना पड़ेगा फिर से बी टू ए आने में, इन दोनों वर्क्स को जोड़ दोगे तो आपको टोटल work done मिल जाएगा। इसी तरह से जोड़ेंगे, मैंने जो रास्ता है उसके दो पार्ट कर लिए, तो मैंने टोटल work done को डिफाइन करने के लिए इस तरह से इसके दो रास्ते कर लिए। अब दोनों में करने से फर्क क्या पड़ेगा, देखो हमने बोला कि टोटल work done क्या आना चाहिए, जीरो। तो इसका मतलब जो work done ए से बी जाने में होगा वो किसके बराबर होगा, मतलब इन दोनों का सम क्या आया था, zero. Work done A to B plus work done B to A, ये आना चाहिए जीरो, क्योंकि CONSERVATIVE की प्रॉपर्टी होती है FIELD की। तो आप क्या बोल सकते हो कि work done A to B equals to negative of work done from B to A. ये खासियत होती है CONSERVATIVE FIELD की। मतलब आप किसी पॉइंट ए से किसी पॉइंट बी पे गए तो आपको ए से बी जाने में जो work करना पड़ेगा वो work किसके बराबर होगा, अगर आपको बी टू ए आना हो तो उसके नेगेटिव के बराबर होगा। मतलब क्या है कहने का, सिंपल सी बात है, एक मतलब ए से बी में अगर आप एनर्जी दे रहे हो तो आपको बी से ए में एनर्जी मिलेगी। If A to B energy is required, हो सकता है कि ए टू बी जाने में आपको एनर्जी लगानी पड़े। ये कौन सा केस हो सकता है कि आपके पास एक पॉजिटिव चार्ज हो और एक और पॉजिटिव चार्ज को आप उसके पास ला रहे हो, तो अगर आप पास लेकर के आ रहे होगे तो आपको ए से बी जाने में एनर्जी देनी पड़ेगी, क्योंकि ये प्लस वाला आराम से नहीं जाएगा प्लस वाले के पास, ये भागने की खूब कोशिश करेगा। तो आप इसको ले तो जा रहे हो ऐसे, लेकिन आपको एनर्जी देनी पड़ेगी। तो अगर ए से बी में आपको एनर्जी देनी पड़ती है तो इसका मतलब क्या होगा, बी टू ए में आपको एनर्जी मिलेगी, एनर्जी हमको मिलेगी इस रास्ते में। तो ये बात भी देख सकते हो, अगर ए से बी जाना था तो मेरे को एनर्जी देनी पड़ती क्योंकि इन दोनों के बीच में रिपल्शन था। लेकिन अगर मैं एक चार्ज को बी पॉइंट से ए पॉइंट तक ले जाना चाहता, उसी चार्ज को प्लस वाले को, तो क्या मुझे एनर्जी देनी पड़ती? नहीं, मुझे बस यहाँ पे चार्ज पार्टिकल को रखना होता, वो अपने आप भाग करके वहाँ जाता। तो यही कंसेप्ट होता है CONSERVATIVE FIELD में। क्या होता है, कोई भी जहाँ से आप शुरू कर रहे हो वहीं पे अगर आप पहुँच करके आ रहे हो, या फिर कोई एक पॉइंट है ए, उससे आप बी तक जा रहे हो, तो ए से बी जाने में जो आपको एनर्जी लगती है वो बी से ए आने में वापस भी मिल जाती है। इसका एक और अच्छा एग्जांपल हो सकता है ग्रेविटी वाली एनर्जी। हम जानते हैं ऐसा कि मान लो कोई वजन है 10 किलो का और इसको आप ऊपर उठा करके ले जा रहे हो 2 मीटर तक, तो आपको कितना work करना पड़ता है, तो एम जी एच, तो 200 जूल। लेकिन अगर आपको इसी मास को ऊपर से नीचे लाना हो तो आपको इतना work नहीं करना पड़ेगा, अपने आप आएगा ना वो। तो अगर ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है तो मैं बोलूँगा कि ए से बी में तो मुझे work करना पड़ेगा, ठीक है, मुझे ए से बी में work क्या करना पड़ेगा, मुझे एनर्जी देनी पड़ेगी। लेकिन जब बी से ए लाना होगा तो वो अपने आप आएगी, ठीक है, एनर्जी तो हमको रिलीज होगी। और रिलीज होने का सबूत क्या है कि इसको किसी बड़ी चीज पे गिरा दो तो वो चीज टूट जाएगी, उसके अंदर एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल। तो यहाँ पे जो टर्म आती है potential energy, वो यहीं से शुरू होती है आनी। तो सबसे पहला पॉइंट ये हुआ कि अगर आपको निकालनी है या बताना है potential energy के बारे में, तो ये potential energy केवल और केवल किन Forces में होती है, CONSERVATIVE में ही होती है, Non CONSERVATIVE में इसका कोई फंडा नहीं होता। फिर दूसरा पॉइंट बताया था यहाँ पे CONSERVATIVE का। दूसरा पॉइंट क्या था CONSERVATIVE का हमारे पास में, एक तो लूप वाला था और दूसरा पॉइंट क्या था कि अगर आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाते हो तो आपको work, कोई सा भी रास्ता ले लो, work सेम लगता है। अगर मैंने ये दो रास्ते लिए होते ए और बी, और अगर यहाँ पे जो FIELD है ये FIELD कैसी होती, मतलब इस रीजन में जो फोर्स है वो फोर्स कैसी होती, CONSERVATIVE, तो मैं बोलता कि ए रास्ते में work डन और बी रास्ते का work डन दोनों बिल्कुल सेम आएँगे क्योंकि CONSERVATIVE है। तो सबसे पहली जो डेफिनेशन होती है potential energy की वो क्या होती है, तो potential energy की डेफिनेशन होती है, याद रखना हमेशा एनर्जी ही किसके बराबर होती है, work के बराबर। ये प्रॉपर स्टेटमेंट हर जगह पे लगता है। देखो अगर आप एनर्जी देते हो, अगर आप एनर्जी देते हो तो आपको क्या मिलता है, work मिलता है।
ठीक है, जैसे आप किसी पत्थर को उठा करके ऊपर ले गए तो इस प्रोसेस में आपने एनर्जी दी, तो आपने ऊपर एनर्जी दी इसको ले जाने में, तो जब यहाँ ले आए तो यहाँ पे इसके अंदर एक एनर्जी है, कौन सी एनर्जी है वो? POTENTIAL ENERGY के फॉर्म में स्टोर हो गई, लेकिन work आपको मिला है। क्यों? जब आप इसको वापस छोड़ दोगे तो ये अपने आप एनर्जी क्या करेगा? रिलीज। तो अगर आपको किसी पाथ में एनर्जी रिलीज हो रही है तो इसका मतलब क्या होगा कि वहाँ पे work is output, मतलब एनर्जी कन्वर्ट होती है work डन में और work डन कन्वर्ट होता है एनर्जी में, दोनों इंटरकन्वर्टेबल होते हैं। कभी भी एनर्जी को हम डिफाइन करेंगे या work को डिफाइन करेंगे तो दोनों एक ही बात होती हैं, इसीलिए work का यूनिट भी वही होता है जो एनर्जी का होता है, यानी कि जूल। तो हम POTENTIAL ENERGY को डिफाइन करते हैं ऐसे कि जो भी एनर्जी किसी बॉडी की किसकी वजह से हो, ड्यू टू, अब या तो आप बोलोगे इसको पोजीशन या फिर आप बोलोगे इसको configuration. Energy due to position और कॉन्फ़िगरेशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट। और कौन सी फील्ड में, तो याद रखना POTENTIAL ENERGY केवल और केवल किसमें होती है, CONSERVATIVE FIELD में ही होती है। और आपको निकालनी है कभी भी POTENTIAL ENERGY, तो POTENTIAL ENERGY को निकालने के लिए जो फॉर्मूला लगाओगे वो फॉर्मूला किसके बराबर आएगा, work डन। फिर आगे तुम काइनेटिक एनर्जी निकालोगे, काइनेटिक एनर्जी को निकालने का फॉर्मूला भी क्या आएगा, work डन। फिर आगे हम मैकेनिकल एनर्जी को निकालते हैं, मैकेनिकल एनर्जी का फॉर्मूला भी क्या आएगा, work डन। तुम्हारे ट्वेल्थ में भी बहुत डेरिवेशन है, 11th में भी है, जिसमें भी कभी भी एनर्जी की बात होगी तो हम क्या निकालते हैं हमेशा, work डन। तो अब जिसकी बात करी है POTENTIAL ENERGY की, तो POTENTIAL ENERGY की दो टाइप होती हैं। बेसिकली टाइप तो और भी होती हैं, लेकिन हम जिन दो तरह की डील करेंगे उसकी बात बात कर रहा हूं। एक तो ग्रेविटी की वजह से और एक हो जाती है जैसे spring टाइप मैकेनिज्म में। spring के अंदर भी POTENTIAL ENERGY आ जाती है, मतलब एनर्जी स्टोर हो जाती है, और ग्रेविटी की वजह से भी होती है एनर्जी स्टोर्ड। तो पहले हम बात करेंगे कि ग्रेविटेशनल POTENTIAL ENERGY। तो ग्रेविटेशनल POTENTIAL ENERGY डेफिनेशन क्या होगी? तो डेफिनेशन वही आ जाएगी कि energy due to position of an object, ठीक है। और किसके रेस्पेक्ट में? अर्थ के रेस्पेक्ट में या फिर किसी मास के रेस्पेक्ट में। मतलब आप बोल दो कि वहाँ पे कोई ग्रेविटेशनल FIELD है, मतलब कोई ग्रेविटी की फोर्स है कहीं पे या gravitation की फोर्स है, तो वहाँ पे अगर आप इसको ले जाओगे पार्टिकल को कहीं पर भी, तो वहाँ पे जो एनर्जी आएगी वो ग्रेविटेशनल POTENTIAL ENERGY होगी। अच्छा, दो मैंने एग्जाम्पल नहीं बताए इसके CONSERVATIVE FIELD के, तो CONSERVATIVE FIELD का एग्जाम्पल याद रखना। CONSERVATIVE FIELD के बेस्ट एग्जाम्पल होते हैं एक तो ग्रेविटेशनल फोर्स और एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, लेकिन आप उसको इलेक्ट्रिक Forces ही मान लो या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक Forces।
यानी कि जो कूलम्स फोर्स होती है के क्यू वन क्यू टू बटे में आर स्क्वायर। और भी वैसे कई फोर्सेज हैं जो CONSERVATIVE हैं, लेकिन मेनली आपकी यही दो फोर्स काम आएँगी। और Non CONSERVATIVE का सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या होता है? फ्रिक्शन। Non CONSERVATIVE का सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है एक तो फ्रिक्शन, और दूसरी चीज होती है एयर फ्रिक्शन, या फिर आप बोल दो एयर रेजिस्टेंस, या फिर विस्कोसिटी। ये वही होता है, विस्कोसिटी का मतलब फ्लूइड का फ्रिक्शन। कोई भी लिक्विड है या गैस है, उसके फ्रिक्शन को हम विस्कोसिटी बोलते हैं। अब फ्रिक्शन कैसे है Non CONSERVATIVE? तो अगर हम बात करें किसी ऑब्जेक्ट की, तो मान लो यहाँ पे कोई जमीन का टुकड़ा है और यहाँ पे फ्रिक्शन है, यहाँ पे फ्रिक्शन है, तो इसमें क्या होगा, अगर आप पार्टिकल को ए से बी ले गए, यहाँ पे मान लो कोई भारी चीज है, आप उसको यूँ ले गए, एक तो इस रास्ते से ले गए और एक आप वो उसको ऐसे ले गए, दूसरा रास्ता ये वाला है बी वाला। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि हमको ज्यादा work किस में करना पड़ेगा, तो हमको work ज्यादा किस में करना पड़ेगा, बी वाले केस में। ठीक है, जो आप work करोगे बी वाले केस में, वो work ज्यादा करना पड़ेगा आपको ए से। क्यों? यहाँ पे फ्रिक्शन है, और फ्रिक्शन है मतलब तो आपको फ्रिक्शन में जितना दूर ले जाना होगा उतना ज्यादा जोर लगाना पड़ता है। ए टू बी में आपका रास्ता क्या है, छोटा सा, और यहाँ पे जो दूसरा रास्ता है बी वाला, वो लंबा रास्ता है। और अगर इसका दूसरे पॉइंट की बात करूँ तो ऐसा ही कोई फर्श है जिसपे फ्रिक्शन है बहुत ज्यादा, और यहाँ पे आप किसी भारी मास को, कोई बोरी है मान लो 100 किलो की, उसको अगर आप घुमा फिरा करके यहाँ ले गए और फिर दोबारा से यहाँ ले आओगे, तो आप ये नहीं बोलोगे कि work डन जीरो होगा, आपको work तो करना ही पड़ेगा। आप उसको ले जाओगे जब इस पॉइंट ए से किसी पॉइंट बी की तरफ, तब भी आप ही एनर्जी दे रहे होगे, और जब बी टू ए ला रहे होगे तब भी आप ही एनर्जी दे रहे होगे। तो Non CONSERVATIVE में ना तो क्लोज लूप के अलोंग work डन जीरो होता है, और ना ही मतलब उसको अगर आपको दो पॉइंट के बीच में ले जाना है तो जिसका मैक्सिमम डिस्टेंस होता है उसमें work डन मैक्सिमम होता है। मैं ए टू बी ले गया किसी चीज को, ये रास्ता हो गया ए, और एक मैं किसी चीज को ले गया ऐसे, ये रास्ता बी, और एक मैं किसी को ले गया ऐसे, इस रास्ते का नाम सी। तो यहाँ पे आप बोलते हो कि अगर ये FIELD कैसी होती, Non CONSERVATIVE, तो इसका मतलब आपको work सबसे ज्यादा किसमें करना पड़ता, सी में, फिर बी में और फिर ए में। तो Non CONSERVATIVE का अच्छा एग्जाम्पल होते हैं फ्रिक्शन या फिर लिक्विड का फ्रिक्शन यानी कि विस्कोसिटी। और जो CONSERVATIVE FIELD है उसका एग्जाम्पल याद रखना, दोनों ही बड़े अच्छे एग्जाम्पल हैं। 11th में ग्रेविटेशनल की बात करोगे और 12th में आप इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की बात करोगे। तो ये दोनों फोर्सेस कैसी होती हैं, CONSERVATIVE, मतलब एक तरह से लॉस ना हो करके इनमें एनर्जी स्टोर्ड हो जाती है। तो अब हम ग्रेविटेशनल POTENTIAL ENERGY का डेरिवेशन अगर करना चाहते हैं तो हम कैसे करेंगे, उसमें कभी भी बताया था जैसे हमको अगर एनर्जी निकालनी होती है तो हम एनर्जी हमेशा किसके बराबर बोलते हैं, work डन के बराबर। तो हमको निकालनी है ग्रेविटेशनल POTENTIAL ENERGY। हमारे पास कोई मास है m, उसको मान लो हम यहाँ से यहाँ ले गए ए टू बी। अब हम अगर उसको ए टू बी ले गए तो मैंने ये बोल दिया कि यहाँ पे जो POTENTIAL ENERGY आएगी वो तो किसके बराबर होगी, Work done के, और बाद में ढंग से बताऊँगा कि माइनस ऑफ work done के बराबर होती है। लेकिन यहाँ पर भी कंफ्यूजन हो जाएगा तुम्हें, क्योंकि यहाँ पे दो Forces होती हैं। देखो, एक तो जब आप इसको ऊपर ले जाओगे, एक तो लग रही होगी नीचे इसका वेट यानी कि mg। ये फोर्स किसकी वजह से है? तो ये आप बोलोगे ग्रेविटी की वजह से। और उसके अलावा अगर आप किसी चीज को ऊपर ले जा रहे हो तो आपको ऊपर तो फोर्स लगानी पड़ेगी। तो ये जो फोर्स आप ऊपर लगाओगे इसको ले जाने के लिए, इस फोर्स का नाम होता है एक्सटर्नल फोर्स। इस फोर्स को आप क्या बोलोगे? एक्सटर्नल, बाहर से जो लगा रहे हो। तो अगर आप किसी चीज को लेकर के जा रहे हो ए टू बी ग्रेविटी में, तो दो Forces काम कर रही हैं। तो एक तो अगर मैं इसको डिफाइन करता हूं तो मैं बोलूंगा कि work done by gravity उसका नेगेटिव के बराबर होगा, और एक फॉर्मूला हो सकता है POTENTIAL ENERGY का कि work done, लेकिन work done किसके बराबर, किसके द्वारा हो? जो एक्सटर्नल फोर्स होती है। एक्चुअली में जो CONSERVATIVE FORCE होती है उसमें POTENTIAL ENERGY जब हम निकालते हैं तो दो तरीके होते हैं। या तो आप ऐसे लिखो कि POTENTIAL ENERGY बराबर होती है नेगेटिव ऑफ work done के, लेकिन work done कौन सा, work done किसके द्वारा होगा? यहाँ पे जब माइनस आएगा तो, तो जब माइनस साइन आएगा, जब माइनस साइन आता है तो यहाँ पे कौन सी फोर्स होती है, जिस भी CONSERVATIVE FORCE की बात कर रहे हो आप, तो आप बोलोगे कि POTENTIAL ENERGY किसके बराबर होती है, negative of the CONSERVATIVE FORCE का work done, CONSERVATIVE FORCE का work done. और अगर आपको उसकी CONSERVATIVE FORCE की बात ना करके बात करनी हो एक्सटर्नल सोर्स की या एक्सटर्नल फोर्स की, तब आप बोलते हो कि POTENTIAL ENERGY बराबर होती है work done by external force. Normally board में तो इतना नहीं घिसते इस चीज में, लेकिन ढंग के एग्जाम में काफी चीज इस पे कंफ्यूज करने के लिए दे देते हैं। तो अब अगर हमको निकालनी है POTENTIAL ENERGY तो हमारा स्टेप क्या रहेगा, कहाँ से स्टार्ट करेंगे हम, माइनस ऑफ work done, और किसके द्वारा, ग्रेविटी के द्वारा। तो अब देखो, अगर आप किसी चीज को ए से बी ले गए हो, अगर आप किसी चीज को ए से बी ले जा रहे हो नीचे से ऊपर, तो आप कहीं पे भी देखोगे तो उसके ऊपर जो ग्रेविटी की फोर्स लग रही होगी उसका डायरेक्शन कहाँ होगा, नीचे। ग्रेविटेशनल फोर्स कहाँ लग रही होगी, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। और आप इसको ले कहाँ जा रहे हो, आप इसको लेकर के जा रहे हो अपवर्ड डायरेक्शन में, यानी कि यहाँ, यहाँ पे क्या है इसका डिस्प्लेसमेंट, और ग्रेविटी कहाँ लग रही है, नीचे की तरफ। तो जब हम फॉर्मूला लगाएँगे work done का ग्रेविटी के लिए, ठीक है ना, फिर बाद में इस इक्वेशन में रख देंगे हम आंसर लाने के लिए। तो अगर मैं work done की बात करूँ ग्रेविटी के द्वारा और ए टू बी, तो work डन का जो बेसिक फॉर्मूला होता है मैं यहाँ पे वही लगा सकता हूँ। work डन का formula F dot D x या फिर एफ डॉट एक्स, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का डॉट प्रोडक्ट। तो यहाँ पे जो ग्रेविटी की फोर्स है उसकी वैल्यू कितनी होती है वेट के बराबर, तो एम जी। एक्स तो आप बोल दो कि यहाँ से यहाँ तक जो हाइट है ये है एच, तो ये हाइट हो जाएगी यहाँ पे एच, और दोनों के बीच का एंगल क्या होगा 180 डिग्रीज, ठीक है, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट तो आप उसको ऊपर ले जा रहे हो और फोर्स कहाँ लग रही है ग्रेविटी की, नीचे, तो एंगल क्या है उनके बीच में 180 डिग्री का। तो आपके पास आंसर क्या आएगा यहाँ पे एम जी एच और कॉस 180 आजकल माइनस वन है, तो work डन की वैल्यू क्या आएगी ग्रेविटी के द्वारा माइनस ऑफ एम जी एच। तो फिर आप बोल दोगे कि POTENTIAL ENERGY क्या होती है इस work के नेगेटिव के बराबर, तो आप बोलोगे POTENTIAL ENERGY वो बराबर थी minus of work done by gravity. तो आप अगर यहाँ पे माइनस और यहाँ पे माइनस लगाओगे तो आंसर आएगा आपके पास POTENTIAL ENERGY का एम जी एच। तो ये ग्रेविटेशनल POTENTIAL ENERGY को निकालने का फॉर्मूला होता है। यहाँ पे अभी तीन चार बातें और भी हैं जो बता सकता हूं मैं, पर उनमें से बस अभी एक ही बात बता रहा हूं। POTENTIAL ENERGY हमेशा ही जब आप नापते हो तो वो कैसे नापते हो, दो पॉइंट्स के बीच का difference, difference between two points, मतलब किसी एक पॉइंट की POTENTIAL ENERGY आप नहीं बता सकते। ये कुछ वैसा ही है कि पहले आपका वजन मान लो 100 किलो था, अब हो गया 70, तो जो चेंज हुआ वो 30 का हुआ है। लेकिन अगर कोई ऐसे बोले कि किसी टाइम पे कितना है, तो जब तक चेंज नहीं होता हम बात नहीं करते एनर्जी की, कि एनर्जी नहीं नाप सकते आप कभी भी, आप खुद का एग्जैक्ट वेट कभी नहीं नाप सकते, वो डेसिमल में चलता जाएगा चलता जाएगा इन्फिनिटी तक, लेकिन हम डिफरेंस नाप सकते हैं। तो POTENTIAL ENERGY हमेशा डिफरेंस होती है। तो मैं जिसको भी POTENTIAL ENERGY लिखूं, चाहे 12th में चाहे 11th में चाहे कोई भी बुक हो, इसका फॉर्मूला हमेशा ये होता है डेल्टा यू, मतलब चेंज, मतलब final POTENTIAL ENERGY minus initial. मतलब ऐसा कभी नहीं होगा, जैसे पोटेंशियल होता है वैसे ही POTENTIAL ENERGY होती है। लिखने को लिख देगा कई बार वो यू, लेकिन यू का मतलब हमेशा क्या होता है चेंज। जैसे पोटेंशियल होता है उसका मतलब भी हमेशा क्या होता है चेंज। जैसे चार्ज होता है तो चार्ज का मतलब भी क्या होता है कि कितना चार्ज फ्लो कर गया, तो चेंज, इस तरह से। तो जो रियल फॉर्मूला आता है POTENTIAL ENERGY का वो ये आता है चेंज ऑफ POTENTIAL ENERGY। तो ये आएगा आपके पास में एम जी एच। तो यहाँ पे आप जब इसको लिखते हो तो क्या लिखोगे, फाइनल पॉइंट था बी, आप इसको ए से बी ले गए थे तो ए नीचे वाला पॉइंट था, बी ऊपर वाला पॉइंट, तो फाइनल पोजीशन है बी की और इनिशियल है ए की, तो इन दोनों की POTENTIAL ENERGY का डिफरेंस कितना आएगा एम जी एच। अब POTENTIAL ENERGY में हम किसी एक पॉइंट की एनर्जी को जीरो मान लेते हैं, तो अगर मैंने मान लिया कि ए पॉइंट की POTENTIAL ENERGY जीरो है, तब मैं बोलूंगा कि बी पॉइंट की POTENTIAL ENERGY कितनी होगी एम जी एच। लेकिन मेरी मर्जी है, अगर मैं नहीं मानना चाहूं ए पॉइंट की POTENTIAL ENERGY को जीरो, तो कोई बात नहीं, मैंने मान लिया कि ए पॉइंट की POTENTIAL ENERGY कितनी है एक्स जूल, ठीक है, तो अब अगर मैं ये फॉर्मूला लगाऊंगा चेंज वाला, तो potential energy of B minus potential energy of A, ये था एम जी एच। तो आपको यहाँ पे बी की POTENTIAL ENERGY क्या मिलेगी, x plus M G H. A वाली टर्म वहां चल जाएगी। तो बात तो अब भी वही आई ना, अगर आप ए और बी के बीच की निकाल रहे हो एनर्जी तो उसकी वैल्यू कितनी आएगी, एम जी एच। कहने का मतलब है कि आप सिर्फ चेंज निकाल लो, वही आपको जस्टिफाई कर देगा। जैसे कोई चीज यहां होती मान लो पी पॉइंट पे, और यहां से मैं ले गया होता उसको क्यू पॉइंट पे, तो अगर मैं फॉर्मूला लगा रहा हूं POTENTIAL ENERGY का पी टू क्यू में, तो वो POTENTIAL ENERGY का फॉर्मूला क्या आता है, मान लो क्यू की हाइट है बड़ा वाला एच, और जो पी पॉइंट है उसकी हाइट है छोटा वाला एच, तो यहाँ पे POTENTIAL ENERGY क्या आती है, एम जी, और यहाँ पे क्या आता है पी टू क्यू। आप उसको पी से क्यू ले गए हो तो पी क्यू की वैल्यू क्या आएगी, कैपिटल एच माइनस छोटा वाला एच। तो आप बोल दो कि ये वाली जो हाइट है इसको आप कुछ भी मान लो, ये मान लो आपकी हाइट हो गई suppose H dash, H dash height हो गई, तो ये POTENTIAL ENERGY क्या आ गई, एम जी एच डैश। तो ये जो डिफरेंस आया वो इन दोनों की हाइट के बीच में आया है, यहां में और यहां में। अब अगर आप मान लो पी पॉइंट की POTENTIAL ENERGY को मानते हैं जीरो, तो इसका मतलब क्यू पॉइंट की POTENTIAL ENERGY क्या आती, एम जी एच। अगर आपने उसको जीरो ना माना होता, आपने कुछ वैल्यू मान ली होती उसकी, तो क्यू पॉइंट की एनर्जी क्या आती, M G H dash plus X. फिर भी डिफरेंस क्या रहता, सेम, उनका डिफरेंस नहीं बदलता, डिफरेंस तो हमेशा यही रहता कि एम जी एच डैश। तो ये होती है ग्रेविटेशनल POTENTIAL ENERGY। और एक चीज होती है spring. तो अगर spring की बात करनी है, spring की POTENTIAL ENERGY की, तो spring की POTENTIAL ENERGY निकालने के लिए सबसे पहले हमको पता होना चाहिए कि spring में जो फोर्स लगती है उसका नेचर कैसा होता है। तो अभी तुम्हारे ज्यादा नहीं है इसमें, आगे आएगा सेवंथ यूनिट में एक लॉ होता है हुक्स लॉ। तो हुक्स लॉ ये बोलता है कि जो spring की फोर्स होती है या फिर जो, अ, इनको बोलते हैं सिंपल जो ऑसिलेशन जो कराती हैं एसएचएम वाली, उनको बोलते हैं रीस्टोरिंग Forces। पर अभी हम इसको यही यूज कर लेंगे कि spring की फोर्स, अदरवाइज इनका प्रॉपर नाम होता है रीस्टोरिंग फोर्स। तो spring की फोर्स प्रोपोर्शनल होती है नेगेटिव ऑफ द डिस्प्लेसमेंट, और डिस्प्लेसमेंट कहां से, तो spring की नेचुरल लेंथ से। इस चीज का क्या मतलब हुआ, पहले आपके पास कोई spring थी और वो spring थी रिलैक्स्ड, मतलब ना तो आपने उसको खींच रखा था ना ही उस, आपने उसको दबा रखा था, तो इसकी ये नेचुरल लेंथ थी मान लो एल, और अब आपने spring को खींच करके इतना लंबा कर दिया यहाँ पे, तो जो पहले वाली लेंथ थी इसकी एल, उससे आगे जो ये लेंथ कवर करेगी इसको ही मैं क्या बोलूंगा, डिस्प्लेसमेंट।
अगर आप इसको spring को दबाने लग जाते और आप spring को यहाँ ले गए होते, मान लो आपने spring पिचका दी होती, तो भी मैं इसी डिस्टेंस को क्या बोलता, डिस्प्लेसमेंट एक्स। तो इसलिए याद रखना spring फोर्स को हम लिखते हैं F equal to minus of x, लेकिन एक्स क्या होता है यहाँ पे, डिस्प्लेसमेंट या फिर एक्सटेंशन यानी कि खिंचाव या फिर कंप्रेशन। बट कहाँ से नापते हैं spring में हम, from natural length. Total length नहीं नापते हम, उसके नेचुरल लेंथ से चेंज नापते हैं। तो spring के लिए अगर हम फोर्स को लिखना चाहें तो फोर्स कैसे लिखते हैं, F proportional to minus of x यानी नेगेटिव ऑफ डिस्प्लेसमेंट। प्रोपोर्शनैलिटी हटा करके हमें कांस्टेंट लिखते हैं और उस कांस्टेंट का नाम होता है के, इसको spring कांस्टेंट बोलते हैं। बाद में बात करेंगे इसके बारे में डिटेल में। तो अगर मुझे spring के द्वारा spring की क्या निकालनी है मेरे को, potential energy. तो spring की potential energy बराबर होगी नेगेटिव ऑफ work डन। कौन सी फोर्स आएगी यहाँ पे, spring फोर्स। इसी फोर्स में हम कर रहे हैं काम। तो अब आपने क्या करना है, शुरू में तो जो चीज थी, जो spring थी वो बिल्कुल ऐसे पड़ी थी, मान लो ये इसकी नेचुरल लेंथ थी एल नॉट, और फिर आपने इसको खींच करके इतना खींच दिया, ठीक है। तो इसके नेचुरल लेंथ से मान लो आपने इसका टोटल डिस्प्लेसमेंट कर दिया, कहीं बीच में मान लो, या तो डिस्प्लेसमेंट इसका मान लो इसका ये टोटल डिस्प्लेसमेंट है वाई जो आपने खींचा, और मैं मान रहा हूं कि ये जो पॉइंट है spring का नेचुरल लेंथ से ए, और आप यहां तक ले आए इसको बी पॉइंट तक, तो आप यहां क्या बोलोगे, आपको work डन निकालना है तो यहां पे आपको फॉर्मूला लगाना पड़ेगा एफ डॉट डी एक्स का। पहली बात तो ये फॉर्मूला क्यों लगाना पड़ेगा, देखो फोर्स डिपेंड करती है डिस्प्लेसमेंट पे, तो फोर्स कांस्टेंट नहीं है, ये फोर्स कैसी है, ये फोर्स वेरिएबल है। तो जब वेरिएबल फोर्स होती है तब हमको इंटीग्रेशन करना पड़ता है। तो इंटीग्रेशन को मैं कैसे समझता हूँ कि इन दोनों पॉइंट के बीच में जहां से ए से लेकर के हम बी तक ले गए उसको, आप मान लो कि किसी भी एक्स डिस्टेंस के बाद कोई भी आपने एक्स डिस्टेंस लिया ए से बी के बीच में, दोबारा बना देता हूं इसको। तो ये पॉइंट मान लो ए था, ये पॉइंट बी था, तो आप ऐसे लोगे कि ए और बी के बीच में कोई भी पॉइंट ले लो सी, जिसकी दूरी कितनी है ए से एक्स, और फिर सी से आप उसको कोई थोड़ा सा आगे ले जाओ किसी पॉइंट डी तक, और उसका डिस्टेंस कितना है ये डी एक्स। इंटीग्रेशन का ये तरीका होता है। देखो वैसे तो फोर्स लगातार चेंज हो रही है, तो देखा जाए तो जो फोर्स सी पॉइंट पे आती उसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए थी, तो मान लो उसकी वैल्यू होती के इंटू में डिस्प्लेसमेंट कितना होता उसका ए सी, और जो फोर्स थी डी पॉइंट पे।
जो फोर्स आनी चाहिए थी डी पॉइंट पे, उस फोर्स की वैल्यू होनी चाहिए थी माइनस ऑफ के इंटू में ए डी। अब वैसे तो ये डिस्टेंस अलग-अलग होते हैं, लेकिन इंटीग्रेशन का बेसिक कंसेप्ट क्या होता है कि जो भी हम ये डी एक्स लेते हैं ये क्या होगा, ये एक्स से बहुत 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 छोटा होता है। मतलब अगर आपने एक्स लिया है मान लो दो मीटर, अगर एक्स आपने दो मीटर लिया है तो इसका मतलब डी एक्स कितना होता है लगभग, तो आप बोलोगे zero point zero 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 one millimetre, इतना छोटा। तो इतना छोटा होता है, इसीलिए हम बोलते हैं कि x में अगर आप डी एक्स को जोड़ दो या घटा दो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, वो किसके बराबर रहता है, x के बराबर। तो जो हमने ये छोटा सा इंटरवल माना ना यहाँ पे सी डी, जो छोटा सा इंटरवल है हमारे पास सी डी, इस इंटरवल में क्या हो रहा है, हम इस इंटरवल में मानेंगे कि सी टू डी में फोर्स क्या रह रही है, कांस्टेंट। हम ये अज्यूम करेंगे कि जो spring की फोर्स है वो कैसी है, कांस्टेंट, वो कैसी चल रही है, कांस्टेंट। तो हम सी टू डी में छोटा सा work डन निकाल सकते हैं। हम work डन निकालेंगे सी टू डी में छोटा सा work डन, तो उसको मैं बोल रहा हूँ डी डब्ल्यू, मतलब स्मॉल work डन कहाँ से कहाँ, सी टू डी में। तो फॉर्मूला आएगा छोटे से work डन का integral F dot D x. अब यहाँ पे एक चीज और देखना, जब आप spring को खींच रहे होगे, मतलब आप spring को ऐसे ले जा रहे हो, तो spring को आप खींच रहे हो यहाँ पे, तो आपका डिस्प्लेसमेंट कहाँ है, यहाँ। और जो spring की फोर्स होगी वो कहाँ पे खींचने की कोशिश कर रही होगी, अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। अगर आप spring को बाहर खींचते हो तो spring फोर्स कहाँ लगाती है, अपोजिट। और सिमिलरली अगर आप spring को दबा रहे होते, मतलब कंप्रेशन कर रहे होते, तो spring कहाँ फोर्स लगाती, यहाँ। तो इसलिए जब मैं इस डॉट को लिख रहा हूं तो डॉट को खोलने के लिए मैं लिखूंगा कॉस थीटा, और कॉस थीटा की वैल्यू क्या आएगी, माइन सॉरी कॉस की वैल्यू आएगी 180 डिग्रीज। तो कॉस 180 माइनस वन, तो आप माइनस वन को बाहर निकाल लो एफ डी एक्स, और यहाँ पे फोर्स की वैल्यू रख दो। फोर्स की वैल्यू है माइनस के एक्स। एक्चुअली मैं यहाँ तो मेरे पास में प्लस हो गया ये, बट इसमें कंफ्यूज नहीं होना, मतलब आंसर से मतलब होता है, प्लस माइनस तो हम खुद लगा लेंगे उसमें। लेकिन हमारा छोटा सा work डन डी डब्ल्यू, हमारे पास उसकी वैल्यू क्या आ गई, हमारे पास work डन की वैल्यू आ जाएगी के और integral x d x. के कांस्टेंट होता है तो बदलता नहीं है, इसीलिए इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा। तो अब आप यहाँ पे लगा सकते हो फॉर्मूला। तो एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, एक्स की पावर टू बाय टू, ठीक है। इंटीग्रेशन का फॉर्मूला क्या होता है, एक्स की पावर एन का, एक्स की पावर एन प्लस वन बटे में एन प्लस वन, न्यूमरेटर में वन पावर बढ़ा दो और डिनोमिनेटर में वन पावर बढ़ा दो, तो आपके पास एक्स का इंटीग्रेशन आएगा एक्स स्क्वायर बाय टू। तो आपके पास, सॉरी, अब मैंने जब इसको इंटीग्रेट कर दिया ना, तब तो ये क्या हो गया, total work. Total work done क्या होता है, छोटे से वर्क डन का इंटीग्रल। तो हमने जब स्टार्ट करना था तो ऐसे स्टार्ट करना चाहिए था इसको। तो यहाँ पे आपको टोटल work क्या मिल जाएगा, देखो ये फॉर्मूला आ गया हाफ के एक्स स्क्वायर। तो spring की POTENTIAL ENERGY का फॉर्मूला होता है हाफ के एक्स स्क्वायर, ठीक है ना, यहाँ तक याद रखना इसको आज।